हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी के यूट्यूब चैनल Sarkari BoL पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं ssc chsl के नोटिस के बारे में। एसएससी की जो ऑफिशियल साइट है उस पे ssc chsl का जो नोटिफिकेशन है वो रिलीज हो चुका है, उसी के बारे में आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो चलो दोस्तों वीडियो आज की स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। जुड़ना चाहते हो ऐसी जानकारी पाने के लिए इस चैनल से तो सब्सक्राइब इसको कर दीजिएगा। जैसे ही आप इसको सब्सक्राइब करोगे राइट साइड में घंटे का निशान आ जाएगा, उसको दबा दीजिएगा और ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। फायदा इसका ये होगा कि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करेंगे उसकी जानकारी मिलेगी आपको सबसे पहले। तो चलो वीडियो आज की स्टार्ट करते हैं। किसी भी सर्च इंजन में सर्च कर दीजिए एसएससी। अब जो सबसे ऊपर रिजल्ट आ रहा है होम स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, इस पे क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पे आ रहा है सबसे ऊपर, यहाँ पे आप देख सकते हो notice of combined higher secondary ten plus two level examination twenty twenty two. तो यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा, इसका डायरेक्ट लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, उस पर क्लिक करके सीधा आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देखोगे dates for submission of online application, तो जो है स्टार्ट हो गया है, आज से ये स्टार्ट हो गया है, छह दिसंबर से स्टार्ट हो गया है। और कब तक भरे जाएंगे फॉर्म, चार जनवरी दो हज़ार तेईस तक फॉर्म भरे जाएंगे। उसके बाद इसको आप पढ़ लीजिएगा। इसके बाद इस पेज पे नीचे की तरफ आइएगा, यहाँ पे पे स्केल दिया हुआ है। उसके बाद वैकेंसीज की बात करें तो टेंटेटिव जो वैकेंसी है जो ये अप्रॉक्स पैंतालीस सौ वैकेंसीज है। उसके बाद यहाँ पे रिजर्वेशन आप देख सकते हैं और उसके बाद यहाँ पे कोड देख सकते हैं, post name, functional requirement, suitable category, ये सब आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद नीचे की तरफ आइएगा, नेशनल सिटीजनशिप, एज लिमिट, वो सब आपको यहाँ पे दिख जाएगा। ओबीसी के लिए थ्री ईयर का रिलैक्सेशन है, एससी स्लैश एसटी के लिए फाइव ईयर का रिलैक्सेशन है और आप कैटेगरी वाइज भी रिलैक्सेशन देख सकते हैं सभी का। तो ये जो है इसका डायरेक्ट लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, सीधा आप वहां से इसको पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि आप ssc chsl का फॉर्म ऑनलाइन किस तरीके से भर सकते हैं। तो इसका डायरेक्ट लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, तो वहां से आप, आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। उस पर क्लिक करोगे तो डायरेक्ट ये नोटिस आपके सामने ओपन होकर आ जाएगा, तो इसको आप पढ़ लीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।